गुड मॉर्निंग एवरीवन तो आज हम बात करने जा रहे हैं जो अभी वर्ल्ड में इसराइल और हमास के बीच वॉर चल रहा है उस उसके लिए, ठीक है? देखो हमास क्या है? हमास एक टेररिस्ट ग्रुप है जो गाजा में है, गाजा एरिया में रहते हैं ये लोग। अब ये लोग क्या कर रहे हैं कि ये लोग इसराइल से वॉर कर रहे हैं, ठीक है? अच्छा, इसमें सोचने वाली बात यह है कि जितना भी वॉर चल रहा है, चूँकि जो फ़िलिस्तीन है, फ़िलिस्तीन में हमास ग्रुप है, ठीक है? तो ये मुस्लिम कंट्री है, तो मुस्लिम कंट्री पे वॉर हो रहा है, लोग मारे जा रहे हैं मुस्लिम। तो जितने भी वर्ल्ड में मुस्लिम कंट्री हैं उन वो कह रहे हैं कि हम बहुत दुखी हैं, हमें हमें हम हमें आ, बहुत दुखी हैं, ये सब हो रहा है, ठीक है। लेकिन कोई भी ऐसी कंट्री, इसलिए इतनी मुस्लिम कंट्री है फ़िलिस्तीन के चारों तरफ या इसराइल के चारों तरफ, कोई भी इनको सपोर्ट नहीं कर रहा है पैसे इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमी, ठीक है। इकॉनमी में कोई इनको सपोर्ट नहीं कर रहा है, केवल ट्विटर पे सपोर्ट कर रहे हैं, वैसे कोई नहीं सपोर्ट कर रहा है। और ये ना सपोर्ट करने का रीज़न फ़िलिस्तीन ही है। क्या हुआ था एक बार 1967 में वॉर हुआ था, ठीक है, किसके बीच? इसराइल और इसराइल से सटे हुए छः कंट्री जो हैं, जिसमें इजिप्ट हो गया, जॉर्डन हो गया, ये सब कंट्री में वॉर हुआ था, ठीक है। मतलब छः कंट्री एक तरफ, दूसरी तरफ इसराइल, इन्होंने छः कंट्री ने इसराइल पर अटैक कर दिया था और इन छः कंट्री को इसराइल ने छः दिन में ही हरा दिया, ठीक है। ऐसा नेस्ता नाबूद किया कि ये लोग भाग भागते भागते खड़े हुए, जिसमें सबसे ज़्यादा लॉस हुआ फ़िलिस्तीन का, ठीक है। फ़िलिस्तीन कंट्री क्या हुई, भागी। फ़िलिस्तीन कंट्री के लोग भागे इधर उधर कैंप में, इधर उधर भाग रहे थे। तो क्या हुआ था कि उस समय जो उनके जस्ट नियर अबाउट कंट्री है जॉर्डन, उन्होंने कहा यार कि हमारे मियाँ भाई है, हमारे सपोर्ट, हमारे दोस्त लोग हैं, हमारे भाई बंधु हैं, इनकी हेल्प करनी चाहिए, ठीक है, इस दुखी समय में, इस कठिन समय में। तो उन्होंने जॉर्डन ने अपनी बाउंड्री खोल दी कि हाँ ठीक है आप आ जाइए, हम आपके लिए जो भी हो सकता है बन सकता है वो करेंगे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो किया भाई, खाने की व्यवस्था की, कैंप लगवाया, बच्चों के लिए स्कूल खोला, हॉस्पिटल की व्यवस्था की, ठीक है, ये सब किया इस जॉर्डन के राजा ने, ठीक है। अब ये फ़िलिस्तीनियों ने क्या किया, आने वाले छः महीने एक साल बाद इन्होंने क्या किया कि हफ्ता वसूलना स्टार्ट कर दिया। किससे? अपने अपने मतलब जॉर्डन वाले लोगों से। मतलब ये लोग ग्रुप बना बना के उनको मारते थे, हफ्ता वसूलते थे, ठीक है। तो ये बात पता चली उस समय जो जॉर्डन के किंग है उनको, तो उन्होंने कहा कि ठीक है यार, हमारे मेहमान हैं, मिलके समझा देंगे, कोई बात नहीं, ये वो। उनको धक्का तब लगा जब क्या हुआ कि एक बार यही जो फ़िलिस्तीनी लोग हैं उन्होंने इनका तख्ता पलट पलट करना चाहा, किसका? जॉर्डन के किंग का, ठीक है। तब इनको लगा कि अब तो बात आगे बढ़ गई। तब इन्होंने क्या किया कि अपने आसपास के नियर अबाउट में जितने भी मुस्लिम कंट्री उनसे हेल्प मांगी कि हमारी हेल्प कर दो, हमने जिसको जिसको मतलब अपने यहाँ शरण दिया वही हमें परेशान कर रहे हैं। तो कहा जाता है कि पाकिस्तान कंट्री ने पैसे लेके अपने आर्मी को भेजा। हाँ, आर्मी को भेजा तो कहा जाता है कि इनिशियल टेन डेज में दस से पच्चीस हज़ार फ़िलिस्तीनियों को उस जो आर्मी का ब्रिगेडियर था उसने मार दिया, मार दिया, जान से मार दिया, ठीक है। उस ब्रिगेडियर का नाम था जियाउल हक।
जियाउल हक। तो यही जियाउल हक पाकिस्तान का एक टाइम बाद प्रेसिडेंट बना था, ठीक है। अब लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान वाले कह रहे हैं कि हमें बहुत दुख है फ़िलिस्तीनियों के साथ ऐसा हो रहा है। अभी तुम सोचो खुद ही कि तुम्हारे एक पर्सन नहीं, तुम्हारे ब्रिगेडियर नहीं दस से पच्चीस हज़ार फ़िलिस्तीनियों को मारा था, तो अपनी गिरबान में झांको ना, दूसरों को क्यों देख रहे हो? पहली बात तो ये हो गई, ठीक है। और दूसरी बात, ये जो हो रहा है ये फ़िलिस्तीन के साथ, इसमें इनका खुद बहुत बड़ा हाथ है। ये कहा नहीं जाता है कि दूध का जला अभी छाछ फूक फूक के पीता है, तो वही हाल है, ठीक है। जितनी भी कंट्री हैं वो डर रही हैं क्योंकि इनका जो पास्ट रहा है बहुत ख़राब रहा है। ये जो कंट्री इनको सपोर्ट करती है वो जो जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद करते हैं, तो इसलिए इनको कोई सपोर्ट नहीं करना चाहता। जो भी सपोर्ट हो रहा है ट्विटर पे हो रहा है, ना कोई इनको फंड दे रहा है, ना इनके लिए कुछ, मतलब कि सिनाई पेनिनसुला है जस्ट मिस्र में, वो अपनी बाउंड्री तक क्लोज कर दिया है कि हाँ वहाँ से यहाँ कोई नहीं आएगा। मतलब वो भी मुस्लिम कंट्री, वो भी मुस्लिम कंट्री, लेकिन वो सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। यहाँ तक कि ओपन था अभी तक, अब क्लोज कर दिया कि नहीं अब हम नहीं खोलेंगे, अब आप नहीं आओगे। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि इनका पास्ट क्या रहा है, तो इसलिए नहीं सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यही सब हो रहा है। तो जो फ़िलिस्तीन के साथ हो रहा है उसमें बहुत बड़ा हाथ इनका खुद का है, इनका खुद का है, ठीक है। हाँ, लोगों की डेथ हो रही है भाई, उसके लिए तो दुख होना ही चाहिए, लेकिन जो भी हो रहा है आप उसके लिए खुद रिस्पॉन्सिबल हैं। और इसराइल में भी जो भी हो रहा है उसके लिए वो खुद रिस्पॉन्सिबल हैं, ठीक है। तो ये है।